जय जगन्नाथ, मैं शिवानी चक्रवर्ती अपने channel BONG KALING FOOD TALES के एक नए अध्याय में आप सबका स्वागत करती हूँ। आज के हमारी वीडियो में हम आपको बताएंगे Jagannath मंदिर के परिसर में अवस्थान करने वाली maa Sheetla इतनी रहस्यमयी क्यों है और पुरी धाम में उनकी इतनी मान्यता क्यों है। Jagannath मंदिर का उत्तर द्वार, जिसको कि हस्ती द्वार कहा जाता है, वहीं पर माँ का निवास स्थान है और वहाँ पर एक कुआं है, सूना कुआं। ये कुआं वही कुआं है जिससे पानी लेकर जगन्नाथ जी, प्रभु बलभद्र जी और देवी सुभद्रा जी का स्नान कराया जाता है स्नान पूर्णिमा के दिन। और इसी कुएं की रक्षा करती और सुरक्षा करती हैं maa Sheetla. और यहीं पर ही माँ का मंदिर भी है। और माँ के विषय में जो मुख्य बात है, सूना कुएं की तो रक्षा करती ही हैं, उनकी सुरक्षा तो करती ही हैं, लेकिन माँ के विषय में जो सबसे महत्वपूर्ण बात है कि माँ प्रलय की सूचना देती है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि इतने समय बाद कलयुग समाप्त हो जाएगा तो प्रलय आ जाएगा, प्रलय के ये वक्त है, प्रलय का वो वक्त है। लेकिन Jagannath मंदिर में maa Sheetla किस तरीके से प्रलय की सूचना देती है? माँ की जो मूर्ति है अभी ऊपर से लेकर नीचे तक वो स्वयं बनती जा रही है। अर्थात जब से maa Sheetla का मंदिर वहाँ पे प्रतिष्ठित हुआ है और माँ की मूर्ति वहाँ पर अवस्थान कर रही है, तब से लेकर अभी तक माँ के घुटनों तक ही माँ का निर्माण हुआ है। धीरे धीरे ये माना जाता है कि वो स्वयं उसका निर्माण हो रहा है और जिस दिन माँ के चरण कमल के दर्शन होंगे वही दिन होगा कलयुग का आखिरी दिन, अर्थात उसी दिन प्रलय आएगा। उससे पहले ना तो कलयुग की समाप्ति होगी ना ही प्रलय आएगा, ऐसा मानना है पुरी में। और जो लोग भी Jagannath मंदिर जगन्नाथ जी के दर्शन करने के लिए आ रहे हैं वो उत्तर द्वार के पास जाकर maa Sheetla का आशीर्वाद अवश्य लें। वो बहुत ही प्रत्यक्ष देवी हैं, मंदिर की सुरक्षा करती हैं और जैसा मैंने कहा कि वो प्रलय की भी सूचना देती हैं और लोगों की उनमें काफ़ी आस्था है और बहुत रहस्यमयी देवी हैं। वो हमेशा अपने भक्तों के ऊपर अपना आशीष बनाए रखते हैं। तो जगन्नाथ जी के दर्शन के लिए आप जब भी आएँ तो उत्तर द्वार के पास maa Sheetla के दर्शन अवश्य करें। तो ये थी छोटी सी वीडियो, I hope आपको अच्छा लगा होगा। तो आज के लिए इतना ही, रहते हैं। जय जगन्नाथ, जय माँ काली।